Battle through the heavens की पिछले एपिसोड में हमने देखा था Xiaoyan सेंटर प्लेन में एंटर कर गया था। एंटर करने के बाद वो स्पेक्टेटर्स एरिया में बैठता है, लेकिन जब वहाँ पर पहले दाओजुन की एंट्री होती है Xiaoyan देखकर हक्का बक्का रह जाता है। ले जुनजी की एंट्री के बाद वहाँ जियान जुनजी आता है, पर जियान जुनजी को देखकर हमें पता चलता है कि जियान जुनजी ले जुनजी को ज़्यादा पसंद नहीं करता है। अब आगे तो एपिसोड स्टार्ट होती है और हम देखते हैं जियान जुनजी जैसे ही वहाँ पर आकर अपना स्टांस लेते हैं, उस जगह पर तीसरे दाओजुन की एंट्री होती है। ये दाओजुन येलो स्प्रिंग पवेलियन का है। इसके यहाँ पर आते ही डार्क एनर्जी पूरी जगह पे फैल जाती है। क्वान जुनजी जो कि ले जुनजी का काफी अच्छा दोस्त लग रहा था, जियान जुनजी को ताना देते हुए कहता है, लगता है पिछले बार की खटास अभी तक मिटी नहीं है। यहाँ इन लोगों के आने से अरीना में ही बड़े बड़े डार्क पिलर्स खड़े हो जाते हैं और एक डेथ का गेट खुलता है जिसके अंदर से क्वान जुनजी अपने डिसाइपल वांग चैन के साथ एंट्री लेता है। एंट्री लेने के बाद ले जुनजी क्वान जुनजी को ग्रीट करता है। रिस्पॉन्स में क्वान जुनजी भी इनको ग्रीट करता है, लेकिन फिर जियान जुनजी क्वान जुनजी को रिस्पॉन्ड करते हुए कहता है, मैंने उस बात को अभी तक नहीं भुलाया है। पिछले बार ले जुनजी ने मेरे डिसाइपल तांग जिंग के साथ उसकी डिसाइपल फेंग चिंग अर की वजह से अनजस्टिस करा था, पर फिर भी एटलीस्ट मेरा डिसाइपल फेंग चिंग अर के हंड्रेड राउंड्स को तो सरवाइव कर गया था। ऐसा कहते हुए वो क्वान जुनजी और वांग चैन को ताना मार रहा है। लेकिन तब हम लोग ले जुनजी को देखते हैं जो कि इस टॉपिक को भटकाते हुए कहता है, भले ही हम लोग इस जगह पर जल्दी आए हैं, पर यहाँ पर शो तो वही लेकर जाने वाला है जो कि सबसे लास्ट आ रहा है। फिर दोस्तों अचानक से हम लोग इस काले अंधेरे बादलों के बीच में बहुत सारे लाइटिंग्स देखते हैं। थोड़ी देर के बाद वहाँ पर लाइट की मीटियोर शावर होती है। सच में दोस्तों लास्ट थाउजेंड यानी कि फेन जुनजी की एंट्री इन सभी लोगों में से सबसे ज्यादा धमाकेदार है। सभी लोग ही इस लाइटिंग को देखकर इम्प्रेस हो गए हैं। जिसके बाद वहाँ पर फेंग जुनजी की एंट्री होती है। इनकी यहाँ पर एंट्री से एक बहुत ही इंजॉयबल और सुकून वाला माहौल छा जाता है। यहाँ पर हम लोग फेंग जुनजी के पंखे पर देख सकते हैं जिसके अंदर मूविंग स्टार्स की इमेज बने हुए हैं। मतलब कि फेंग जुनजी की पावर स्टार्स से रिलेटेड है। पहली नजर में फेंग जुनजी का इमेज हम लोगों को बहुत ही ज्यादा काम दिखाया जाता है। Xiaoyan को भी फेंग जुनजी को देखकर बहुत ही अच्छा महसूस होता है। Xiaoyan अपने मन में कह रहा है, तो ये है फेंग जुनजी। मास्टर याला ने मुझे बताया था फेंग जुनजी रिश्तों की अहमियत को समझते हैं, इनका नेचर बहुत ज्यादा अच्छा है। जिसके बाद फेंग जुनजी तीनों दाओजुन्स को ज्वाइन करते हैं। Xiaoyan कह रहा है, अगर फेंग जुनजी मेरी मदद करें तो ये मास्टर यालाओ को बचाने की मिशन में एक बहुत बड़ा हेल्प साबित होंगे। फेंग जुनजी जब तीनों दाउजुन्स को मिलते हैं, सभी लोग ये फेंग जुनजी को ग्रीट करते हैं। इसमें एक और बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि फेंग जुनजी इन सभी लोगों में से सबसे ज्यादा ताकतवर है। जिसके बाद फिर से सीन शिफ्ट होता है। नेक्स्ट सीन हम लोग ले जुनजी को देखते हैं। यहाँ पर सभी दाउजुन्स चारों सीट्स जो हमें शुरू में दिखाया गया था उसमें बैठ गए हैं। ले जुनजी उठकर क्राउड के सामने आते हैं और फिर अनाउंसमेंट करते हैं, आज का ये दिन हमारे विंड लाइटनिंग पवेलियन के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट दिन है, क्योंकि आज से यहाँ पर four pavilion competition plus conference start होने वाला है। आप सभी को पता है ये जगह हमारी धरती विंड लाइटनिंग पवेलियन है। आप सभी लोग जो बहुत दूर दूर से इस जगह पर इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड करने के लिए आए, मैं आपका यहाँ पर आने के लिए शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं आशा करता हूँ कि आपको यहाँ के रूल्स पहले से पता होंगे और मेरी आपसे ये उम्मीद है कि आप में से कोई भी इस रूल को नहीं तोड़ेंगे। जिसके बाद सभी लोग विंड लाइटनिंग पवेलियन का जयकारा लगाने लगते हैं। ले जुनजी फिर से कहने लगते हैं, तो इस कंपटीशन में टोटल 53 कंटेस्टेंट पार्ट ले रहे हैं। रूल्स वही है जो कि हर फोर पवेलियन कंपटीशन में फॉलो किया जाता है। अगर कोई कॉम्पिटिटर अपने कॉम्पिटिटर के सामने सरेंडर करता है तो वो उसके ऊपर हमला नहीं कर सकता है। ये जो सेलेक्टेड 53 कंटेस्टेंट हैं उनमें से फर्स्ट राउंड में सिर्फ आठ ही कंटेस्टेंट बचेंगे जो कि क्वार्टर फाइनल में जाएंगे। क्वार्टर फाइनल के बाद सेमीफाइनल में फिर से एलिमिनेशन होगा जिसमें फोर कंटेस्टेंट सरवाइव करेंगे और फाइनल्स में दो धुरंधरों के बीच में मैच होगा और जो इस मैच को जीतेगा उसको इस कंपटीशन का विनर घोषित किया जाएगा। अब मैं यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे सभी कंटेस्टेंट को अरीना में आने का इनविटेशन देता हूँ। इसकी बात खत्म होते ही तुरंत ही वहाँ पर बहुत सारे कंटेस्टेंट अरीना में एंटर करते हैं। यहाँ पर कंटेस्टेंट को देखकर क्राउड में हंगामा स्टार्ट हो जाता है। सभी लोग अपने अपने फेवरेट कंटेस्टेंट को सपोर्ट कर रहे हैं। जिसके बाद हम लोगों को फोर पवेलियन के जीनियसेस को दिखाया जाता है। ये फोर पवेलियन के जीनियसेस अरीना के साइड में बने हुए चार लोकेशन में एंटर करते हैं, पर ये चारों जीनियसेस में से अभी भी एक जीनियस मिसिंग है, मिस फैंग, और इसकी एब्सेंस से इस जगह पर कमोशन मच गया है। सभी लोग कह रहे हैं आखिर मिस फैंग कहाँ रह गई, क्या फिर लाइटनिंग पवेलियन इस बार इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। लेजुन जी भी मिस फैंग के एब्सेंस से चिंतित हो रहा है। लेकिन फिर दोस्तों दूर आसमान में हम लोगों को एक कलरफुल क्रेन दिखाया जाता है जो कि बहुत ही मैजेस्टिक तरीके से अरीना की ओर बढ़ रहा होता है। ये क्रेन मिस फैंग का है। मिस फैंग इस अरीना में सबसे लास्ट एक बहुत ही कूल एंट्री लेना चाहती है। क्रेन के अरीना में एंटर करते ही मिस फैंग अपने पोजीशन में जंप लगाकर खड़ी हो जाती है, जिससे हम लोग देख सकते हैं कि इसकी एंट्री यहाँ पर सबसे ज्यादा दमदार है। मिस फैंग को देखकर ले जुनजी खुश हो जाता है। मिस फैंग ले को ग्रीट करती है, जिसके बाद विन लाइटनिंग पवेलियन कंपटीशन में पार्ट लेने के लिए तैयार हो जाता है। ले जुनजी जिसके बाद खुशी खुशी सभी के सामने आकर अनाउंस करता है, क्योंकि सभी लोग अब यहाँ पर आ गए हैं तो ऑफिशियली अब ये कंपटीशन स्टार्ट होता है, जिसके बाद तलवारों की टकराने की आवाज़ आती है, लोगों की दहाड़ने की आवाज़ आती है, स्पेक्टेटर्स जी जान लगाकर चिल्ला रहे हैं, यहाँ पर नीचे लोग एक दूसरे को मार काट रहे हैं। मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो भी पर्सन अरीना में है वो सभी दाओवांग के थ्री स्टार लेवल से ऊपर का है, इसीलिए इन लोगों के बीच की फाइट भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक हो रही है। कुछ लोग यहाँ पर सरेंडर कर रहे हैं, कुछ लोग मर रहे हैं, पर यहाँ पर एक अनसेड रूल स्टाब्लिश हो गया है। चारों जो जीनियसेस कॉर्नर में अपनी पोजीशन लिए हुए हैं, वहाँ पर उन लोगों का एक रेंज डिसाइड करा गया है और जो भी पर्सन उस रेंज में आता है वो लोग उसी पर्सन को अटैक करते हैं। ये रूल इसीलिए बनाया गया है क्योंकि ये जीनियसेस इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि अगर वो लोग बीच में जाकर फाइट करें तो शायद नेक्स्ट राउंड में जाने के लिए लोग ही ना बचे। यहाँ पर दोस्तों भीड़ इतनी ज़्यादा है कि अपने आप लोग एक दूसरे के साथ ग्रुप बनाकर दूसरे के ऊपर अटैक कर रहे हैं और आपको तो पता ही है ग्रुप फाइट कितना ज़्यादा डेंजरस होता है। चाहे आप कितने भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो ग्रुप में अगर आप ही के लेवल के पर्सन या आपसे कम लेवल के भी पर्सन अटैक कर दे तो नंबर्स की वजह से आपकी हार निश्चित हो जाती है। अब इन फाइट के बीच में हम लोगों को तीन लोगों को स्पेशली पॉइंट आउट करके दिखाया जाता है। ये जो लोग हैं ये तीनों ही दाओवांग के सेवन एट स्टार लेवल पर हैं, जो कि अभी अभी जो मैंने आपको प्रॉब्लम बताया उसको टैकल करने के लिए ग्रुप बनाए हैं। जिसके बाद यहाँ पर बहुत ही भयंकर फाइट होती है। जीनियसेस भी अटैक करते हैं, जिसमें सबसे ज्यादा खतरनाक ये वांग चैन अटैक कर रहा होता है अपने ओपोनेंट जो इसके साथ इसके सामने फाइट करने के लिए आते हैं। ये इन लोगों को सरेंडर करने का भी मौका नहीं देता है, पलक झपकते ही जान से ही मार देता है। पर इस जगह पर सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग मिस फैंग लग रही होती है। मिस फैंग इस जगह पर एफर्टलेसली फाइट कर रही है, वो बिना किसी एफर्ट को लगाए यहाँ पर बहुत सारे लोगों को मार दे रही है। Xiaoyan यहाँ पर बड़ी ही शांति से इस पूरे फाइट को देख रहा है। तो दोस्तों देखते ही देखते यहाँ पर नंबर्स ऑफ पीपल बहुत ज्यादा कम हो गए हैं। फोर पवेलियन के बाहर से आए लोग यहाँ पर बहुत कम ही दिख रहे हैं। ज्यादातर फोर पवेलियन के डिसाइपल्स ही इस जगह पर एक दूसरे से मार काट कर रहे हैं। वांग चैन जो कि पिछले बार कंपटीशन में बहुत पीछे रह गया था, इस बार बहुत ही डेडली अटैक्स कर रहा है। अपने सारे साथियों को लेकर वो इस बार मिस फैंग को टारगेट करता है। ये लोग ग्रुप बनाकर मिस फैंग के ऊपर अटैक करते हैं, पर मिस फैंग जो कि अपनी आंखों को बंद करी हुई है, इन लोगों के अटैक्स को बहुत ही आराम से डॉज करने लगती है। लेकिन थोड़ी देर के बाद मिस फैंग भी अपनी आंखों को खोलते हुए अपने डेडली अटैक्स स्टार्ट करती है और थोड़ी देर में ही मामला इसी जगह पर रफा दफा हो जाता है। हम लोगों को मिस फैंग का एक बहुत ही शानदार पावर का प्रदर्शन दिखाया जाता है, सभी लोग हैरान हैं कि मिस फैंग आखिर अभी किस लेवल पर है। वांग चैन जो कि अपने साथियों के साथ मिस फैंग के ऊपर अटैक करवाया था, बेचारा मिस फैंग की ताकत को देखकर घबरा गया है। वो पेड़ के पीछे से छुपकर मिस फैंग को देख रहा है। मिस फैंग जो कि बहुत ही प्राउड सभी लोगों को चिढ़ाते हुए कह रही है, तुम लोग मुझसे फाइट करने के लिए क्वालिफाइड नहीं हो। और दोस्तों बस इसी बात के साथ battle through the heavens का ये एपिसोड भी इस जगह पर खत्म।